Hello students, welcome to Topic Touch. आज की वीडियो में हम एक translation का सॉल्यूशन करेंगे। यह translation class10th के स्टूडेंट्स के लिए है। तो देखिए, अभी जो translation आती हैं इसमें चार या पांच सेंटेंस आते हैं और चार नंबर की आती है आपको। ये जो translation है ये पुरानी translation है। पहले जो translation आई हुई है एग्ज़ाम में वो अभी भी आती हैं। तो उसमें से एग्ज़ामिनर क्या करता है कि कुछ सेंटेंस ले लेते हैं तो वही आपको ट्रांसलेट करने पड़ते हैं, क्योंकि पहले translation बड़ी होती थी, उसमें से कुछ ही सेंटेंस आपको आते हैं। इसलिए आपको पुरानी translation प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए, जिससे आपको हेल्प मिलेगी translation को सॉल्व करने में। अब देखिए, पहला सेंटेंस है, जो बालक परिश्रम करते हैं वे सदा सफल होते हैं। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, दो सेंटेंस हैं। इतना अनुवाद करेंगे पहले, जो बालक परिश्रम करते हैं, जो बालक यानी कि द चिल्ड्रन हु, और परिश्रम करते हैं यानी कि वर्क हार्ड। अब देखिए, ये जो हु है ये रिलेटिव प्रोनाउन है और ये जो है ये एंटीसीडेंट कहलाता है, एंटीसीडेंट। इसके अनुसार ये क्रिया आती है। ये बहुवचन है चिल्ड्रन, इसलिए यहाँ पर वर्क लगा हुआ है, नहीं तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में क्रिया में एस आई एस लगता है। अब बहुवचन है तो क्रिया में एस आई एस नहीं लगा है। The children who work hard comma वे सदा सफल होते हैं। वे, वे यानी कि दे, सदा या हमेशा एक ही बात है, ऑलवेज। सफल होते हैं यानी कि सफलता पाते हैं। सक्सीड भी लिख सकते हैं या गेट सक्सेस भी लिख सकते हैं। They always get success, S U double C E double S. हम इस पूरे की जगह पर, गेट सक्सेस की जगह पर सक्सीड भी लिख सकते हैं, केवल S U double C double E D, क्योंकि सक्सीड एक वर्ब होती है, ये नाउन होता है, इस वजह से इसको वर्ब बनाने के लिए इसमें गेट जोड़ना पड़ता है। अगला सेंटेंस है, कुछ तो आलस में समय गवा देते हैं। अब देखिए, कुछ, कुछ यानी कि कुछ बालक, यानी कि सम चिल्ड्रन प्रेजेंट प्रेजेंट इंडेफिनिट ये भी है, समय गवा देते हैं, यानी कि वेस्ट अवे देयर टाइम, यानी कि अपना समय गवा देते हैं। आलस में यानी कि idly, some children waste away their time idly. इसके बाद आगे है, वे कहते हैं कि उन्हें आनंद आ रहा है। वे कहते हैं, इतना ही प्रेजेंट इंडेफिनिट है, वे यानी कि दे, कहते हैं यानी कि से, कि यानी कि दैट, उन्हें आनंद आ रहा है, उन्हें यानी कि दे, दे आर इंजॉइंग या they are having fun, they are आनंद लेना इंजॉय या हैविंग फन, ये भी लिख देते हैं हैविंग फन। इस पूरी की जगह पर हम लिख सकते हैं इंजॉय, इंजॉइंग, या तो ये हो जाएगा दे आर इंजॉइंग या they are having fun. Next है, पर वे नहीं जानते कि वे अमूल्य समय नष्ट कर रहे हैं। पर वे नहीं जानते, इतना अनुवाद करेंगे, पर वे नहीं जानते यानी कि पर वे नहीं जानते हैं, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में इतना बनेगा। बट वे यानी कि दे, अब डू नॉट जानना कि know, but they do not know that, वे अमूल्य समय नष्ट कर रहे हैं, वे, वे यानी कि दे। अब देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूस है, दे आर नष्ट कर रहे हैं, वेस्टिंग, अमूल्य समय, देयर अमूल्य समय यानी कि वैल्यूएबल टाइम, अमूल्य समय यानी कि अपना अमूल्य समय, इसलिए हमने देयर लगा दिया, फुल स्टॉप। खोया समय कभी वापस नहीं आता है। खोया समय यानी कि लॉस्ट टाइम, कभी नहीं, नेवर, वापस आता है, आता या आता है एक ही बात है, कम्स बैक, प्रेजेंट इंडेफिनिट बनेगा, नेवर कम्स बैक। जो फैक्ट होते हैं वो प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही बनते हैं।
इसके बाद है, जब तक तुम कठोर परिश्रम करना नहीं सीखते, जब तक नहीं या यदि नहीं एक ही बात होती है तो अनलेस, अनलेस लगेगा। अब इसी में देखिए नहीं भी आ गया तो ये जो वाक्य बनेगा अफर्मेटिव में बनेगा, नेगेटिव में नहीं बने, बनेगा, क्योंकि नेगेटिव वर्ड ये है। तुम यानी कि यू, कठोर परिश्रम करना सीखते, यू लर्न टू, कठोर परिश्रम करना, लर्न टू वर्क हार्ड। तब तक, तब तक की अंग्रेजी केवल कॉमा। तुम्हें सुख की आशा नहीं करनी चाहिए, तुम्हें यानी कि यू, चाहिए लगा है शुड, यू शुड नहीं यानी कि नॉट, यू शुड नॉट. आशा करना होप, होप फॉर सुख यानी कि happiness, full stop. Unless you learn to work hard you should not hope for happiness. आगे है, सफलता के लिए हमें दृढ़ संकल्प तथा कर्म की आवश्यकता है। इतना अनुवाद करेंगे, सफलता के लिए यानी कि फॉर सक्सेस कॉमा हमें वी आवश्यकता है नीड, आवश्यकता होना या जरूरत होना किसकी, दृढ़ संकल्प तथा कर्म की। दृढ़ संकल्प यानी कि firm determination, firm determination and कर्म यानी कि लेबर, फुल स्टॉप। गीता भी हमें यही शिक्षा देती है। गीता पवित्र पुस्तक है, दा लगाएंगे द गीता भी यानी कि ऑल्सो। इसके बाद है गिव्स माने देती है, यही शिक्षा यानी कि the same lesson, the Gita also gives, ये है एक वचन इसलिए एस जुड़ेगा, also gives the same lesson to us, हमें टू अस लास्ट में जाएगा। तो इस तरीके से ये ट्रांसलेशन कंप्लीट होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है इसे लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।